हलो दोस्तों सुवागत आप सभी कामर योटूब चैनल स्पी रियल टिप्स में दोस्तों आज किस वीडियो में हम बताएंगे आप अपनी फेस्बुक स्टोरी में न्यू पोस्ट एंड टैफ है जैसे स्टिकर कैसे एड कर सकते हैं इसका क्या फाइद है अगर दोस्तों आप न्यू पोस्ट जो भी स्टोरी में अगर आप न्यू पोस्ट का स्टिकर से एड करके अप्लोड करेंगे तो दोस्तों इससे आपके फेस्बुक स्टोरी के व्यू ज़्यादा बढ़ने के चांस है तो आईए दोस्तों स्टैप आप वीडियो क्तर बढ़ते हैं और हम तो यहां पर हम चलिए एक story एड़ कर लेते हैं उसके बाद हम इस story पर new post या फिट टैप है जैसे sticker एड़ करेंगे वो कैसे करेंगे दोस्तों आप जैसी story एड़ कर लेते हैं जश्ट आपको इस story के बगल में आपको यहां पर कुछ option देखने को मिलते हैं तो यहां पर दोस्त स्टिकर देखने को मिलेंगे लेकिन हम जो स्टिकर बता रहें वो यह स्टिकर यहां पर देखने को नहीं मिलेंगे जो tap here and new post जैसे sticker आपको कहा मिलेंगे दोस्तों आपको इसके उपर आपको जश्ट एक GIF का option मिलेगा आप इस GIF के option पर जैसे click करेंगे तो यहां बरी आप आपको GIF फाइल के sticker कुछ देखने को मिलेंगे और सर्च करना है आपको यहां से जो sticker आपको चाहिए यहां पर हमें new post का चाहिए वह जैसे आप इस new post पर click करेंगे तो यहां पर new post के कुछ अच्छे का से आपको यहां पर sticker देखने को मिल सकते हैं जो आपको पसंद लगे वो sticker यहां से आप select कर लिए तो यहां पर आपको चिका से sticker देखने को मिल सकते हैं यहां पर हमने एक sticker यहां पर उठा लिया और यहां पर आप अपने हिसाब से अपनी story में adjustment कर सकते हैं और आप इस स्टिकर को यानि छोटा बड़ा या फिर गुमा फिरा भी सकते हैं तो जै यहां पर हम एक tap air का भी sticker उठा लेते हैं तो यहां से भी आपको कुछ sticker देखने को मिल जाएंगे tap air का आपको जो मर्जी यहां से ले सकते हैं तो चली हम यहां से एक sticker यह उठा लेते हैं tap air का तो इसको भी हम add कर देते हैं और जैसे हम इस sticker को add कर देंगे या फिर दोस्तों मैं आपको बस समझाने के लिए बता रहा हूँ आप अपने इसाब से स्टिकर को सेलेट कर लीजिए तो जैसे कि हमने आपर टैफ एर का और न्यू पोस्ट का स्टिकर एड़ कर दिया और उसके बाद आप अपने स्टोरी को सेर कर दीजिए दोस्तो ऐसा करने से आपकी स्टोरी पर व्यूज आने के ज़्यादा चांस होते हैं क्योंकि स्टोरी आपकी थोड़ी अट्रेक्टिव दिखने को मिलती है और आपके फ्रेंड अगर फेस्बुक पर ओनलाइन है तो वह आपकी स्टोरी को 100% दोस्तो एक बार जरूर आपको विजिट करेगा तो इस तरह से आप अपने स्टोरी में जरूर ये स्टिकर यूज कीजिए न्यू पोस्ट एंड टेप एर का अगर आप फेस्बुक पेज पर स्टोरी अप्लोड करते हैं तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा तो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेलफुल रही होगी अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो का लाइक जरू करके देगा अगर कोमेंट में अगर कोई डाउट लगे तो कॉमेंट वक्स में जरूर बताई के चाहिएगा और हां चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरू कर दीजीगा तो मिलते इसी तरह की नए इंटरेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद